तो है काई सब्सक्राइब तो जैसे के पेर वेल्ट क्लाप्स पर हम ट्रांसपोर्टेशन इंप्रांट्स का गाई सब्सक्राइब जो भी कुछ थे इसके अंडर आते थे इसको चुछ ट्रॉम उसको खथम कर जुगे तो उस वीडियो को नहीं देखें डिस्क्रिश्ट्प्स सब्सक्राइब लिंक है जाकर देख सकते हैं तो वैस ने और कुछ दो टर्म हैं जोगी फैसले डिफुजन और इस अक्टिव ट्रांसपोर्ट इस दोनों का आज हम इस क्लेक्स में पूरी तरह से कदब करने वाले हैं तो इस चलिए बिनादर के टपिक को स्टाट करते हैं ह और जैदा त्रहम में वर्ष्ट ने कर दददना चाहता हूं तो इस चलिए तो इस प्यासिलिटेट्ट डिफ्यूजन क्या होते हैं इस देखते हैं तो इस फैसलिट्ट डिफूजन निजे पासी ट्रांसपोर्ट अब सॉल्यूट आक्रोस से मेंब्रेन मेडिकेट रवाया है तो गाइस टीप्व्यूजन तो हम पर शुक्ता तो टीप टीफियोजन के तरह गासी तरह इप्रस्पूर्ट होते हैं जिसमें जो होते हैं जो कि carrier protein do not form transmembrane pores through which diffusion of solute occur और गाइस जो protein channel होते हैं गाइस और इसमें जो carrier protein होते हैं हो कोई भी transmembrane pores form नहीं करते हैं जो गैस इस diffusion के मज़द से हैं ठीक गाइस rather the solute to be transported is initially bound to the specific sites on the barrier protein which in turn release the solute on the other side of the membrane without the expenditure of metabolic energy और गाइस क्या होता है गाइस यह solute जो गाइस इनिशेल ट्रास्पोर्टर्ट हो जाते हैं यह गाइस एक तरह सा specific sites में bound होगे रहते हैं जो कि एक carrier protein के तरह जिसमें क्या होते हैं इसमें एक तरह सा metabolic energy का without में absence में यह सब होती है ठीक गाइस binding causes conformational change in the carrier protein which helps release the solute on the other side of the membrane loss it कि कैंधा होता है जो binding होता है उसके वजह से क्या होते हैं ऑचोडा होती जो की किराthis है जुक्सक्य के वज़ें कारें सदिले करने में help होती जो थे मिलके weit ताम में साइट में जो कई साइट कई ने के लिए यह बहुत ज्यादा help होती है यह कंपरिमेशनल चेंड के वैसे यह होती है जो कि फिकर हम देखेंगे 10.3 में आगे तो इस नेक्स आगे दिखते हैं तब प्रेजंस ओफ स्पेसिपिक बाइंडिंग साइट में देखते हैं तो प्रेजिट प्रोटिन हाइली स्पेसिफिक पर प्रेजिट कर देता है तो इस हाएली स्पेसिफिक कर देता है जिसकी बージव से प्र्टिछल्ड गूतर है इसका मेंबरिन कतरह तो इसको होता है जो बाइंडिंग साइट के बाज़े से यह प्रेजिस होने के बाज़े से एक अमारा फ्रोटीन को हाई हली स्प्रेसिफिक बना थे जोगी स्वल्ट के लिए परिकुलर सब्सक्राइब के लिए जोगाइब ट्रांस्पर्ट होते हैं मेंब्रेन का उपर इस चैनल पोटेंशा गरेटिंग बहुत जादा सिमिलर होते हैं जोकि सिंपल दिफूजिंग के तरब ट्राब ट्रांस्पोर्ट अब सोल्ट अक्रस तो शेल में बाइब बैए फैसले टिफूजिए इस फास्टर थान दोश एक्स्पेक्टेट फूजिए पोर सिंपल आई डिफूजिए अब सिलेक्टिविटी पर सॉर्टन टाइब अब सॉल्ट के लिए यह जो क्यार होते हैं एक तरह सा बहुत ही ज्यादा सिलेक्टिफ डिफूजिए फॉम करती है तो गैस एक स्पेसिफिक सल्यूजिट के लिए देविकम साचुरेटेट वेन एक्टरनल कंसेंट्रेशन अब सोउन्यूजिट स्टोर्ट होते हैं इस मिंधूजिट सख्व कौक्रीट हो जाते हैं approximately एक्ट्रेनल कउसेंट्रेशन अब वॉइप की हैं फेल्स för श्लुटी यह भी तो यह मति Giovannでした नींति हरा नॉटेन यह जो से प्रोटेन होते हैं इस यह लीप भी ए ठिक हैस इस हाई याफ आल लूं पहला मेसर कर दीमाड जैंड जिसका हां कि मैंस केड़े हैं हुआ तो यहुआ ट्रॉट इंट हस अक शरॉट इस था उलता तो वहले ट् vård 59 च तो गई आक्टिव ट्रांसपोर्ट दब मुव्मेंट अब सॉल्यूट एगनेस्ट है कंसेंट्रेशन ग्रेंट क्या होते हैं तो गई इस एक तरह सा मेंब्रेंट जो कि प्रोटीन मेंब्रेंट के द्वरा इस चैरी होती है जो कि मेटाबोलिक एनर्जी नीट कर दी है वह उस इसको बोलते हैं गयास अक्टिव ट्रांस्पोर्ट ठीक,एस तो गईस पैसिएर डिप्यूजन में कोई तरह सा मेटाबॉक एनर्जी नहीं होते है जो क्या दिनằut नेल्ग कर दी है तो गैस घ्राइशल डियूट का मॉव्मेंट जोटे amendment जो कि इसका primary active transport और secondary active transport depending upon the way of energy is used तो इनर्जी का यूज होने के वाज़ से इनर्जी के वे यूज होने के उसको depend करके यह हमारा active transport जो हते हैं गाइस primary active transport हो सकते हैं और secondary active transport हो सकते हैं ठीक है गाइस membrane protein carried out primary active transport hydrolysis active oils and use the release energy for use for the transport of solute तो गाइस membrane protein जो होते हैं गाइस क्या करते हैं गाइस यह गाइस हमारा private active transport को यह carry करते हैं जो है इसको यूज करके गाइस energy release करते हैं जो गाइस solute को transport के लिए जो गाइस इंपोर्टाट हो गाइस next इस carrier protein क्या सरी गाइस this carrier protein are called forms तो गाइस यह जो carrier protein होते हैं जिसके मदद से गाइस जो energy need करके गाइस solute को transport करते हैं उस तरह का जो carrier protein होते हैं गाइस उसको बोलते हैं guys bombs on the other hand carrier protein carrying out secondary active transport solute use energy or the proton s plus gradient formed by a different process to transport solute okay other hand में मुकबले अगर बात करें तो गाइस जो protein guys carrying secondary active transport not primary ठीक गाइस यह गाइस proton s plus energy यह यूज करती है जो गाइस gradient form करने के लिए जो गाइस एक different process होते हैं solute को transport करने के लिए ठीक है guys along with the transport of solute proton is also transported down its concentration gradient and its process is known as core transport तो guys यह जो second process में क्या होते हैं guys हमारा solute के साथ साथ जो gradient और concentration जो होते हैं guys हो भी transport हो जाते हैं okay guys यह इस प्रोसेस है तो guys इसलिए इसको बोलते है core transport ठीक है there are two major type of count transport तो guys इसमें दो तरहाशा major type core transport होते हैं जिसका इससे सिंपोट अंड अंठीपोट यह से दो तरहाशा core transport होते हैं guys when the proton and solid move in the same direction through the membrane it is called simple to simple kya होते है जब गाइस proton और गाइस solute जो होते हैं guys वो सेम डिरेक्शन में मूप करते हैं यह होते हैं और ट्रांसपोर्ट होते हैं इसको बहुत हैं जो किमेन तुकि हम दिखिएंगे 10.4 तोर सिंपोर्ड में तो गवें जो कि प्रोटन न शालूट यह दोनो इस जाम प्रीयुट में ट्रांस्पोर्ट होते हैं योगी मेंब्रेन में में अजिक होते हैं प्र आनडो इन श्रॉट यो फिन विवहते कि I can attend अक्रस ते सेल मेंब्रेन परोटीन इंडिपेंड सेल्ट होती है यह यह जो प्रोसेश होते हैं यह यह यूणिपोर्ट होते हैं रिदर न जोसेल निड़ निट कर दिया हैं जब नर्गेंट होते हैं yeah जो देख सेथे हैं countries आंटिपोर्ट इसका फिकर हैं तो कैस है आपको थिरिकाल मोडल जो कोड़ांसपर्ट सिंपोर्ट अंटिपोर्ट थिकेश तो वेस्ट इस इंपोर्ट में देख सकते हैं शेम डिरेक्शन में मतलग कैस अब सोल्यूट और जो स्लिट और यो जो प्रतों ग्शन में प्लोग होते हैं वरी के में इस्का कर एंहीं करता है वेसलेट डफिजन अग्स आक्टी कहीं में थेखेंगे व्लवाध रिलेश्ट है तो उस पल तक बनाना वाशाथ और एक बात बताना चाहता हूं तो वीडियो आने में देरी हो रहे है कि मैं थोड़ी बहुत ज़्यादा फ्रेशर है तो उन काम के लिए और वह के लिए मैं टाइम निकल नहीं पाता हूं इस मतलब नोट्स के लिए और हम ओक्लास करने के लिए तो इसलिए बहुत ज़्यादा माफी जाता हूं तो जैसे ही मैं फ्री हो जाएंगा मैं फ्री होता ही आपके लिए वीडियो बनाग कर अफलोड करता हूं तो उसके लिए डॉन्ट हो रहे है और भी बात कहता थाना चाह वेडियो बने में इंट्रेस्ट भी नहीं रागता है तो गैस प्लीज शपोर्ट इट अगर आप सब्सक्राइब तो गैस श्टे कनेक्टेट अंट तो गैस थैंक्स पोचिंग थे वने ने रिक्षप भीए